मित्रो, यहां गीत हम में संग भावना और आत्म विश्वास जगाने का काम करता है। हर एक मनुष्य की शक्तियों का एहसास कवी ने करवाया है। धर्ती की शान तू भारत की संतान, तेरी मुठियों में बंध तू फान है रे, मनुष्य तू बड़ा महान है। तू जो चाहे परवत पहाडों को फोड़ दे। तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे। तू जो चाहे माटी से अमरुत निचोड़ दे। तू जो चाहे धर्ती को अंबर से जोड़ दे। अमर तेरे प्राण, मिला तुझको वर्दान, तेरी आत्मा में स्वयम भगवान है रे। कवी यहाँ पर मनुश्य के आत्मविश्वास को जगाते हुए कहता है कि हे मनुश्य, तू चाहे तो परवतों को तोड़ सकता है। तू चाहे तो नदियों के मुख वरास्ते को भी बदल सकता है। तू चाहे तो मिट्टी से अमरुत निकाल सकता है। अर्थात चाहे वैसी फसल पैदा कर सकता है। तू अपनी इच्छा अनुसार धर्ती को आकाश के साथ भी जोड सकता है। इस प्रकार तू ऐसे काम करके अमर हो सकता है। तेरे प्राणों में साक्षाद भगवान है जो हमेशा तुझे अमर्ता का वर्दान देता है। नयनों में ज्वाल तेरी गती में भूचाल, तेरी छाती में छिपा महाकाल है। प्रित्वी के लाल तेरा हिमगीरी साभाल, तेरी ब्रुकुटी में तांडव का ताल है। निजको तू जान जरा श्रक्ती पहचान, तेरी वानी में युग का आवान हैरे। ये मनुश्य तेरे नैनों में क्रोध रूपी अगनी की ज्वाला भरी हुई है। तेरी चाल में वो शक्ती है जो पुचाल ला सकती है। तेरे अंदर तेरी चाती में महाकाल रूपी शिव बैठे है। ये पृत्वी के लाल तेरे पास हिमगिरी हिमालय के जैसा बाल, अर्थात, दिमाग है। तेरी भृकटी अगर तिर्ची हो जाए तो पृत्वी पर तांडव हो सकता है। ये मनुश्य तू अत्यंत शक्ती शाली है। अब तू खुद को जान, खुद की शक्ती पहचान। ते तू जो चाहे तो काल को भी थाम ले। पापो का प्रलय रुके, पशुता का शीष जुके, तू जो अगर हिम्मत से काम ले। गुरु सा मती मान, पवन सा तू गती मान, तेरी नब से भी उँची उडान हैरे। हे मनुश्य, जिस प्रकार धरती में धीरता है, वैसे ही धीरच तुझ में भी है। तुझ में अगनी जैसी ही शक्ती है। तुझ में इतनी शक्ती है कि काल को भी रोक सकते हो। अर्थात, समय विधी में हर काम पूर्ण कर सकते हो तेरी हिम्मत से आज जो पाप रुपी प्रलाय फैल रहा है वह भी रुख सकता है मनुश्य की पशुता को भी रोकी जा सकती है हे मनुश्य, तु गुरु के जैसा बुद्धी मान है और पवन सा गतिमान भी है